हेलो डियर, तो आप लोग को स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल Nursing Gyan में। जो भी मेरे सेकेंड ईयर के डियर स्टूडेंट हैं, welcome है आपको। तो जैसा कि आपको पता है कि कल एक दिन वीडियो आपका मंगल को नहीं आ पाया, इसके लिए सॉरी। चलिए आज हम Medical Surgical Nursing-II का रिवीजन 1 देखेंगे, जहां पे दो बहुत शानदार प्रश्न लेकर आज हम लोग आए हैं, ठीक है। Medical Surgical Nursing-II,Revision 1, revision का यह पहला वीडियो है Medical Surgical Nursing-II का। तो चलिए हम लोग पहले जो है MI के बारे में देखेंगे, जिसे हम लोग heart attack के नाम से भी जानते हैं, या इसे जो है myocardial Infarction भी कहते हैं, समझ रहे हैं। तो myocardial Infarction, इसी इन्फार्क्शन के मतलब होता है अरक्तता, समझ गए, या इसी को heart attack कहते हैं। इस रोग से ग्रसित रोगी के कारण, लक्षण, उपचार व प्रबंध सब कुछ डिटेल में पढ़ेंगे, समझेंगे, ठीक है। चलिए पहले है myocardial Infarction होता क्या है, पहले ये चीज़ को समझिए, सिंपल सी भाषा है my dear. किसी को अगर heart attack आता है ना, heart attack अगर किसी को आता है तो बड़ी सिंपल फंडा होता है heart attack आने का <clears throat> कि heart attack के कारण जो है होता यह है कि heart attack तब आता है जब जैसे हमारा हार्ट है, समझ गए, ये हार्ट है, ये हार्ट में तीन लेयर में बना हमारा हार्ट होता है। तो जो बिचला लेयर जो मायोकार्डियम का होता है, मध्यम लेयर जो होता है, वह क्या होता है कि उसमें ब्लड से परिपूर्ण होता है, उसमें ब्लड चाहिए, क्योंकि हमारे जिस प्रकार से बॉडी के हर एक अंग को जीवित रहने के लिए, काम करने के लिए ब्लड चाहिए, उसी प्रकार से चूँकि हमारा हार्ट भी एक ऑर्गेन है जो कि ब्लड को पंप करता है, तो ये बेचारा जब खुद ब्लड पंप करता है तो इसको भी तो ब्लड चाहिए। लेकिन होता यह है कि जो कोरोनरी आर्टरी से जो ब्लड मिलता है हार्ट को, वह कोरोनरी आर्टरी से जो है ब्लड सप्लाई अवरुद्ध हो जाता है, कम हो जाता है, यानी रक्त पूर्ति सही से नहीं हो पाता है या फिर बिल्कुल नहीं हो पाता है। तो इस कारण से जो आपका हार्ट का जो लेयर होता है, मीडियम लेयर मायोकार्डियम वाला, वह धीरे-धीरे पेशिया मसल्स जो है नष्ट होने लगता है और इसी से व्यक्ति को जो है heart attack आता है और इसी को हम लोग myocardial Infarction या heart attack कहते हैं। सीधी सी भाषा में समझे, सीधी सी भाषा में समझे तो हार्ट को ब्लड सप्लाई कम हो जाना, रुक जाना जो है heart attack का कारण बनता है। अब वह हार्ट को ब्लड किससे मिलता है, तो कोरोनरी आर्टरी से मिलता है, तो यही इसीलिए दिया गया है, समझ गए, तो चीज़ों को समझ गए। आगे चलिए, अब इसके कारण पूछ रहा है। तो अब मानिए कि हार्ट का बीमारी जब किसी व्यक्ति को होता है, चाहे heart attack आए कुछ भी आए, तो हार्ट का बीमारी जब हार्ट का कारण जो होता है, पहला है एर्थीरो, देख लीजिए एरिथ्रोस्क्लेरोसिस। एरिथ्रोस्क्लेरोसिस का मतलब होता है कि आपके, आ, आपके जो, अ, वाहिकाएं हैं, ब्लड का जो वाहिका है जिससे ब्लड हृदय को मिलेगा, उस वाहिके, उस नली में जो है छोटे-छोटे टुकड़े जो है लवण के रूप में जो है वाहिकाएं में जमा होगा, जमने लगेगा। अब जिससे होगा ये कि इस नली में ब्लड का प्रवाह जो है कमने लगेगा, समझ गए, तो इसी को एरिथ्रोस्क्लेरोसिस कहते हैं। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस का मतलब है कि जो रक्त वाहिका है यह जो है हार्ड हो जाएगा, टाइटनेस आ जाएगा इसमें, समझ गए, कठोर हो जाएगा, तो यह आर्टेरियोस्क्लेरोसिस होता है। ओके, आगे है कुछ कोरोनरी आर्टरी डिजीज सीएडी, कुछ सीएडी रोग होता है, चूँकि सीएडी कोरोनरी आर्टरी से ही ब्लड सप्लाई मिलता है तो कोरोनरी आर्टरी से जुड़े रोग भी हो सकता है, जैसे उसमें सिकुड़न होना, कोरोनरी आर्टरी में सिकुड़न आ जाना। अब पाइप है, इतना मोटा पाइप है, यह सिकुड़ के इतना पतला हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, इसमें भी ब्लड कम मिलेगा, समझ गए ना। तो वही है स्टेनोसिस, मतलब रक्त वाहिका में संकुचन, सिकुड़ना, संकुचन होना, स्पाज्म होना मतलब शिथिल होना, स्थानिक विस्तार या फूलना, एन्यूरिज्म मतलब जो कोरोनरी है उसमें जो है सूजन होना, यही जो है आपका कोरोनरी आर्टरी से जुड़े हुए रोग होते हैं, समझ गए। तो ये भी कारण बनता है heart attack का, ओके, क्योंकि कोरोनरी आर्टरी से ही ब्लड मिलता है। थ्रोम्बोएम्बोलिज्म, धमनी में रक्त का थक्का बनना, समझ गए। अब ऊपर जो था आपका एर्थीरोस्क्लेरोसिस, उसमें कोई कोई भी पदार्थ का जो है थक्का, कोई भी पदार्थ जो है आपका बन सकता है, समझ गए। लवण, खनिज लवण कुछ भी जो है जमा हो सकता है, वसा भी जमा हो सकता है। लेकिन थ्रोम्बोएम्बोलिज्म का मतलब है कि जैसे रक्त का धमनी है, इसमें ब्लड क्लॉट हो गया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे क्लॉट हो गया, यहाँ पे क्लॉट हो गया। अब जिससे होगा कि यह रास्ता अवरुद्ध होने लगेगा रक्त के थक्का होने से इसमें, तो इसी को थ्रोम्बोएम्बोलिज्म कहते हैं, धमनी में रक्त का थक्का होना, समझ रहे हैं। आगे है हृदय में संक्रमण, हार्ट इन्फेक्शन। अब मानेंगे कभी-कभी हार्ट में इन्फेक्शन भी हो जाता है, जैसे पेरिकार्डाइटिस, मायोकार्डाइटिस, इंडोकार्डाइटिस, तीनों लेयर में से किसी में इन्फेक्शन हो जाएगा तो हार्ट का जो कैपेसिटी है कम जाएगा, समझ गए। उसके बाद आता है कुछ कॉमन कारण है, जैसे डायबिटीज, चीनी वाले रोग में, रोगी में हो सकता है। फैमिली हिस्ट्री, पारिवारिक इतिहास क्या है, वहाँ भी ये चीज़ें हो सकता है। धूम्रपान, स्मोकिंग करने से भी ये चीज़ें होता है, समझ गए। अत्यधिक वसीय भोजन मतलब हाई ऑयली फूड का सेवन करना भी जो है हानिकारक होता है। ज़्यादा मोटापा होना भी हानिकारक है। निष्क्रिय जीवन शैली मतलब सीडेंटरी लाइफ स्टाइल, मतलब बिल्कुल आप जो है फिजिकल एक्टिव नहीं है, तो यह भी कारण होता है, समझ गए। हार्मोनल गर्भ निरोधक का सेवन करना, chronic use of hormonal contraceptive, कुछ ऐसे हार्मोन के दवाई ले रहे हैं जो आपके कंट्रासेप्टिव मतलब गर्भ निरोध में काम में आता हो, तो ऐसे हार्मोन भी जो है आपके हार्ट को नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये सब कारण है। कारण मैंने आपको बता दिया। कारण में क्या है, एर्थीरोस्क्लेरोसिस, आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, कोरोनरी धमनी, धमनी में रक्त का थक्का होना, हृदय में संक्रमण, मधुमेह, पारिवारिक इतिहास, धूम्रपान, ठीक है ना, धूम्रपान, अत्यधिक वसीय भोजन, मोटापा होना, निष्क्रिय जीवन शैली, हार्मोनल गर्भ निरोधक का सेवन करना। अब इतना सारा मैंने कारण बताया, तो आप नॉर्मल समझिए कि एक व्यक्ति को हार्ट रोग कब होता है, जब उसमें डायबिटीज होता है, समझ गए, जब उसमें मोटापा आता है, जब वह बहुत ज़्यादा धूम्रपान करता है, बहुत ज़्यादा शराब का सेवन करता है, समझ गए, स्मोकिंग करता है, तो ये सब हार्ट के डिजीज होने का खतरा रहता है, क्योंकि वह सब जाकर कोरोनरी आर्टरी को ब्लॉक करता है और वहाँ पे फिर हार्ट को ब्लड सप्लाई में कमी आता है, समझ गए। तो ये सब चीज़ें हो गया।
लक्षण की बात किया जाए कि इसमें क्या-क्या लक्षण होते हैं, तो लक्षण भी आपको जानना चाहिए कि heart attack में क्या-क्या लक्षण होते हैं। तो heart attack में लक्षण होगा कि लगातार तेज दर्द होगा। अगर heart attack जैसे ही आता है व्यक्ति में तो उसमें जो है लंबे समय से गंभीर दर्द होने लगता है, समझ गए, तेज दर्द। दर्द जो है बाईं भुजा में फैलने लगता है। जो दर्द होता है धीरे धीरे वह बाईं भुजा में फैलने लगता है। क्यों? क्योंकि हार्ट जो है आपके बाएं साइड में ही होता है, तो यह जो है दर्द भी बाएं साइड में फूल फैलने लगता है। दर्द लंबे समय यानी बारह घंटा से अधिक तक भी रह सकता है, ये सब चीज़ें होता है, समझ गए। उल्टी के साथ में जो है आपका दर्द आ सकता है, तो समझिएगा heart attack का तो नहीं असर है। हाथ पैर ठंडे होने लगता है, कूलनेस ऑफ एक्सट्रीमिटीज, हाथ पैर में जो है ठंडे आने लगता है। अत्यधिक पसीना आना, डाइफोरेसिस, बहुत ज़्यादा पसीना आने लगता है व्यक्ति का। नाड़ी दर बढ़ जाता है व्यक्ति में, स्वस्थ सांस लेने में कठिनाई होने लगता है, समझ गए। तो ये सब जो है आपके कारण है, जो कि आपके उसी से जुड़े हुए लक्षण है, ठीक है। नॉर्मली आप समझिए कि heart attack आएगा तो लगातार तेज दर्द होगा ही होगा। अब चूंकि हार्ट हमारा बाएं साइड में ही है तो बाएं साइड के भुजा में जो है दर्द पहले फैलेगा। दर्द लंबे समय तक यानी बारह घंटे तक भी हो सकते हैं। दर्द के साथ हो सकता है गंभीर उल्टियाँ भी हों जल्दी जल्दी, हाथ पैर ठंडे होने लगना, ठीक है, अत्यधिक पसीना आना, नाड़ी दर अधिक होना, श्वसन में कठिनाई होना। तो ये सब जो है आपके हो गए क्या चीज़, लक्षण। ओके, आगे चलिए। जटिलता, अब मान गए कोई पेशेंट इस पर नज़रअंदाज किया तो आगे क्या इसका कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, देख लीजिए। तो जटिलता में कार्डियक अर्थेमिया हो सकता है, समझ गए, कार्डियक अर्थेमिया हो सकता है, आपका हार्ट फेल कर सकता है, समझ गए। उस कंडीशन में अगर ब्लड नहीं मिलेगा हार्ट को तो हार्ट क्या होगा, हार्ट जो है आपका काम करना बंद कर देगा, और फिर जब हार्ट काम करना बंद कर देगा तो आपके अन्य बॉडी के अंगों में भी जो है ब्लड नहीं जा पाएगा, समझ गए। तो हार्ट फेलुअर भी होता है। जटिलता में आपको हार्ट से रिलेटेड यह बीमारी रहेगा तो आपको शॉक भी लग सकता है, जिसे कार्डियोजेनिक शॉक कहते हैं, समझ गए। लेफ्ट वेंट्रिकुलर रैप्चर, अब चूंकि आपको पता होना चाहिए कि यह हार्ट है, चार चेम्बर होता है, आर्टरियम होता है, वेंट्रिकल होता है, राइट वाला लेफ्ट वाला, राइट वाला लेफ्ट वाला। तो ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है यह रैप्चर कर सकता है, और जब यह रैप्चर कर देगा तो यही तो ब्लड को भेजता है महाधमनी में, और वह महाधमनी संपूर्ण बॉडी में सप्लाई करता है। तो जब यही रैप्चर हो जाएगा तो फिर खतरनाक हो जाएगा, समझ गए। वेंट्रिकुलर एनोरिज्म होगा, मतलब जो वेंट्रिकुलर है हार्ट का जो आपका, उसमें जो है सूजन आ जाएगा, समझ गए। थ्रोम्बो एम्बोलिज्म मतलब आपके रक्त वाहिकाओं में जो है रक्त का थक्का बन सकता है, और लास्ट में यह कारण डेथ का भी होता है। तो heart attack में अगर ज़्यादातर ज़्यादा देर तक अगर किसी को देखभाल न मिलता है तो डेथ ही हो जाता है, होता है ना। तो ये जो है आपका heart attack का जटिलता है, जो कि मैंने आपको बता दिया, ठीक है। आगे चलते हैं।
निदान की बात किया जाए तो माय डियर निदान में कुछ टेस्ट होते हैं, ठीक है। निदान में कुछ आपको टेस्ट होते हैं। टेस्ट क्या होते हैं? तो जैसे फिजिकल एग्जामिनेशन होगा। क्या होगा? फिजिकल एग्जामिनेशन होगा, समझ रहे हैं। भौतिक जांच किया जाता है बॉडी का, शारीरिक जांच किया जाता है, इतिहास लिया जाता है कि कब से है, कितने दिन से है, क्या पहले से दवाई ले रहे हैं, ठीक है। तो ये इतिहास लिया जाता है। लक्षणों की उपस्थिति की जांच की जाती है कि कौन-कौन से लक्षण है, ठीक है। क्या बाएं साइड में दर्द है, क्या तेज उल्टी हो रहा है, ठीक है, या फिर सांस लेने में दिक्कत आ रहा है, नाड़ी दर्द तेज है या पसीना ज़्यादा आ रहा है, तो ये लक्षण की जाँच किया जाता है। उसके बाद ब्लड का भी जांच किया जाता है, उसमें लिपिड प्रोफाइल ये सब चेक किया जाता है कि कहीं वसा तो नहीं बढ़ा हो जिसके कारण ब्लड क्लॉटिंग जो है, ब्लड सप्लाई जो है धीरे धीरे हो रहा हो, ठीक है ना। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ईसीजी करवाया जाता है पेशेंट का, समझ गए। कोरोनरी एंजियोग्राफी, समझ गए, कोरोनरी होता है उसको एंजियोग्राफी कराया जाता है। सीरम एंजाइम का टेस्ट किया जाता है, समझ गए। और myocardial Infarction अगर पेशेंट में होता है तो उसके एसटी सेगमेंट में जो है परिवर्तन आता है। आप लोग जब ईसीजी देखिएगा तो वहाँ पे जो है आपके क्या होते हैं, ग्राफ होते हैं, कुछ इस प्रकार से जो है आपके ग्राफ होते हैं ईसीजी में, ठीक है। ऐसे कुछ ग्राफ होते हैं। ये ग्राफ जो है डॉक्टर जो है पढ़ते हैं और इसमें एक एसटी सेगमेंट होता है जिसमें परिवर्तन आता है myocardial Infarction में। तो ये जो है आपको पहचानने का तरीका है कि myocardial Infarction में एसटी सेगमेंट में परिवर्तन आए तो समझिएगा कि वो heart attack के खतरे का है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। heart attack को जाँच के लिए हम एक और ट्रॉप्टी जो होता है, ट्रॉप्टी टेस्ट भी करते हैं, ट्रॉप्टी किट होता है जिसमें पॉजिटिव और निगेटिव बताता है, समझ गए। तो ये चीज़ें हो गया। आगे हम उपचार की बात करेंगे। माय डियर, उपचार की बात में आपको अलग-अलग उपचार होता है, समझ गए। तो यहाँ पे देख लीजिए, उपचार में बात करेगा तो अगर पेशेंट को थ्रोम्बोलाइटिक है, समझ गए, मतलब रक्त की थक्का बनता हो तो उसको कम करने के लिए रोगी को थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट दिए जाते हैं, जैसे स्ट्रेप्टोकाइनेज, एनोक्सापिरिन, समझ गए, क्लेक्सेन 0.6 एम जी। पेशेंट को थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट दिया जाता है जैसे स्ट्रेप्टोकाइनेज और एनोक्सापेरिन 0.6 एम जी, ठीक है। तो ये थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट का दोनों याद रखिएगा, यह महत्वपूर्ण होता है कि ब्लड में, वेसल्स में रक्त का थक्का को तोड़ता है, कम करता है, समझ गए, जिससे नली साफ होता है, ब्लड आसानी से आगे बढ़े जाएगा। इसके लिए थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट को दिया जाता है, ओके। दूसरा है एंटीप्लेटलेट ड्रग दिया जाता है। अब ब्लड को थक्का न बने इसके लिए जो है ब्लड को पतला करने के लिए एस्पिरिन एंटीप्लेटलेट ड्रग दिया जाता है, समझ गए। आगे है तीसरा नंबर का यहाँ पे है कि रोगी को नाइट्रेट्स ड्रग सबलिंगुअल, मतलब जो नाइट्रेट्स एनटीजी जो होता है वह नाइट्रेट नाइट्रोग्लिसरीन आता है, यह दवा जो है सबलिंगुअल या आईवी दी जाती है।
तो उपचार में आपको सबसे पहले ये ध्यान देना पड़ेगा कि पेशेंट में अगर जो नली है ब्लड का, अगर उस नली में अगर मान गए कोई रक्त का थक्का बना है, समझ गए, रक्त का थक्का बना है, तो उस थक्का को तोड़ने के लिए थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट होता है, समझ गए, वह थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट वाला दवा देते हैं, जैसे स्ट्रेप्टोकाइनेज, एनोक्सापेरिन, ये दवा होता है जो दवा देते हैं नली में बने थक्का को तोड़ने के लिए, ठीक है। तो ये तो बनेगा तब जो है थ्रोम्बोलाइटिक एजेंट देंगे, बना रहेगा तब। अगर मान गए ब्लड को हमें, ब्लड का थक्का है, ब्लड गाढ़ा है, ठीक है, जल्दी जल्दी थक्का बन जा रहा है, तो ब्लड को पतला करने के लिए एस्पिरिन दवाई देते हैं। ब्लड पतला होगा तो थोड़ा भी जगह में जो है चला जाएगा हार्ट में, तो थोड़ा सा रिलैक्स होगा पेशेंट। तो एंटी प्लेटलेट ड्रग जो है ब्लड को पतला करता है, थक्का बनने से रोकता है, समझ गए। अगर पेशेंट को दर्द हो, तेज दर्द हो, तो इसको कम करने के लिए जो है हम लोग नाइट्रेट्स ड्रग देते हैं। इसी को जो है हम लोग नाइट्रोग्लिसरीन कहते हैं, एनटीजी कहते हैं, जो 0.6 एम जी दिया जाता है पेशेंट में, सबलिंगुअल मतलब जीभ के नीचे रखने के लिए दिया जाता है, या ज़रूरत पड़ने पर आईवी भी दिया जाता है, समझ गए। रोगी को आवश्यकता अनुसार अगर और ज़्यादा दर्द हो तो अपवाइड एनाल्जेसिक या सीडेटिव देते हैं, जैसे मॉर्फिन सल्फेट, यह बहुत ज़्यादा तेज में दिया जाता है, ठीक है। अब रोगी को चूंकि यहाँ पे ऑक्सीजन का भी समस्या होता है तो रोगी को नम ऑक्सीजन भी दी जाती है, समझ गए। बीटा ब्लॉकर्स जैसे मेटोप्रोलोल, समझ गए, बीटा ब्लॉकर्स भी देते हैं, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स दवाई भी देते हैं जैसे भेरामपिल, ठीक है, भे, वेरापामिल, ठीक है, वेरापामिल भी देते हैं, बी ब्लॉकर्स में मेटोप्रोलोल भी देते हैं, तो इसको ध्यान रखना है, ठीक है। आठवां है, इस रोग के रोगी को उपचार के लिए ICCU intensive coronary care unit में भर्ती किया जाता है। मतलब इस रोग से जो रोग ग्रसित जो रोगी है उसको आईसीयू में नहीं आईसीसीयू में रखा जाता है, जो स्पेशल heart attack हार्ट से रिलेटेड मरीजों के लिए ही होता है, जिसे इंटेंसिव कोरोनरी केयर यूनिट कहते हैं। ओके, आगे है, आवश्यकता अनुसार जो है पेशेंट का सर्जरी भी किया जाता है। उपचार में भी अगर दवाई वगैरह से ठीक ना हो, पेशेंट को बहुत ज़्यादा समस्या आए, तो उस कंडीशन में पेशेंट का अगर हार्ट बिल्कुल ख़त्म हो गया हो तो उससे जो है सर्जरी किया जाता है, बाईपास सर्जरी किया जाता है, जिसे हम लोग कोरोनरी आर्टरी बाईपास ग्रेफ्टिंग कहते हैं, सी ए बी जी कहते हैं। बाईपास सर्जरी यही होता है हार्ट का। और एक होता है P T C A. P T C A को हम लोग जो है परक्यूटेनियस ट्रांसलुमिनल कोरोनरी एंजियोप्लास्टी कहते हैं, ठीक है। ये एंजियोप्लास्टी होता यह है कि मान गए अगर रक्त वाहिका में अगर कोई चीज़ यहाँ पे आके जम गया हुआ है, यहाँ पे आके जम गया हुआ है और ये दवाई वगैरह से नहीं टूटा है, तो इसमें एक जो है एंजियोप्लास्टी किया जाता है। मीन्स इसमें जो है एक पतला नली डाला जाता है, इस नली में रक्त वाहिका में एक नली डाला जाएगा और यह जो है क्या करता है कि ये रक्त, ये जो जमा हुआ जो क्लॉटिंग है, इस क्लॉटिंग को तोड़ता है और इसको जो है फैलाता है और इसको जो है बाहर निकालता है तोड़कर, ठीक है। तो यही एंजियोप्लास्टिक होता है। ओके, तो ये हो गया आपका उपचार। उपचार समझ गए चीज़ों को। अब आगे चलिए, आगे देखते हैं। यहाँ पे इंग्लिश मैंने इसको दे रखा है, आप लोग जो है इंग्लिश इसके पढ़ लेंगे। ओके, अब आता है, चूंकि उपचार देख लिए, सर्जिकल प्रोसेस भी देख लिए, अब आपको यहाँ पे देखना होगा कि एक heart attack के पेशेंट है तो उस पेशेंट मरीज को कैसे नर्सिंग मैनेजमेंट में आप क्या-क्या करेंगे, समझ रहे हैं। तो नर्सिंग मैनेजमेंट में क्या-क्या करेंगे, चलिए हम लोग जो है यहाँ पे देखते हैं।
माय डियर, नर्सिंग मैनेजमेंट में करने का मतलब है कि आपको सबसे पहले ये ध्यान में रखना चाहिए कि आप मैनेजमेंट क्या चीज़ का करते हैं। मैनेजमेंट बीमारी का ही करते हैं, उस बीमारी में जो जो लक्षण दिखेगा उसी लक्षण का ना आप मैनेजमेंट करेंगे। ऐसा थोड़ी ना है कि, अ, पेशेंट के जो है, अ, आप जो है ट्रीटमेंट करने लगते हैं। ट्रीटमेंट तो डॉक्टर करते हैं, लिख दिए, सारा सजेस्ट कर दिए, प्रिस्क्रिप्शन बना दिए, आपको उसका देखभाल करना पड़ता है। आपको ये कोशिश करना पड़ेगा कि पेशेंट में जो लक्षण है उसको हम कैसे देखभाल, कैसे मैनेज करें, ठीक है ना। तो बस मैं बार-बार वही बताता हूँ, एक अच्छे स्टूडेंट नर्सिंग प्रबंध पहले पाँच छः पॉइंट उठाते हैं। पॉइंट कहाँ से उठाएंगे, तो उस बीमारी के लक्षण से, जटिलता से पॉइंट को उठाएंगे पाँच छः पॉइंट, और उसी को जो है प्रबंध कैसे कैसे उसको कम करेंगे लक्षण को, लक्षण के लिए क्या-क्या प्रबंध करेंगे, दो चार लाइन पाँच लाइन सब में लिख देंगे, हो जाएगा वही प्रबंध, और यही बेस्ट प्रबंध होता है, समझ रहे हैं। जैसे देखिए नर्सिंग प्रबंध, नर्सिंग मैनेजमेंट लिखना है, पहला पॉइंट आ गया तीव्र दर्द। अब आप लोग देखे हैं कि लक्षण में तीव्र दर्द है, समझ गए है ना, एक्यूट पेन था ना कि तीव्र दर्द होना, तो तीव्र दर्द यहाँ भी है। अब तीव्र दर्द को हम कैसे प्रबंध करेंगे एज ए नर्स, कैसे कम करेंगे, इसी चीज़ को हमको इसमें लिखना होगा, जो भी लिखना है। तो डॉक्टर के अनुसार जो दिया गया दवा है तीव्र दर्द के लिए, वह मॉर्फिन सल्फेट को आईवी मार्ग से देना चाहिए, डॉक्टर सजेस्ट किए हैं, या डॉक्टर जो भी दर्द के दवाई सजेस्ट किए हैं उसको जो है मरीज को देना चाहिए तीव्र दर्द होने पर। तो ये कोई हो गया। रोगी को शांत वातावरण, आरामदायक वातावरण दे ताकि दर्द में और ज़्यादा बेचैनी बढ़ापन ना आए, समझ गए। तो ये भी पॉइंट हो गया। तो ये हो गया दर्द, एक्यूट दर्द का प्रबंध। अब दो पॉइंट इसमें लिख दिए। अब आ गया ऑक्सीजन की कमी। आप लोग लक्षण उपचार में देखे हैं कि ऑक्सीजन देंगे, तो ऑक्सीजन कब देंगे, जब ऑक्सीजन का कमी होगा। तो जो हार्ट का मरीज होता है उसको ऑटोमेटिक जो है ऑक्सीजन का कमी हो ही जाता है। तो ऐसे कंडीशन में ऑक्सीजन के कमी होने पर हम क्या करेंगे, तो ऑक्सीजन के कमी का भी प्रबंध करेंगे। तो एक पॉइंट हमें ऑक्सीजन का कमी होना लक्षण में दिख गया। अब इसका प्रबंध में पेशेंट को सेमी फाउलर पोजीशन बैठाते हैं ताकि उसका जो श्वसन का क्रिया है अच्छे से हो सके। S P O two check करके चार्ट बनाना चाहिए ताकि पता चले कि कितना कम है, ठीक है। और जब इस सब चीज़ हो जाए तो रोगी को सॉफ्ट यानी नम ऑक्सीजन प्रदान करना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया ऑक्सीजन कम होने पर प्रबंध हो गया। तीसरा है कार्डियक आउटपुट कम होना। मान गए हम पानी एक लीटर पी रहे हैं लेकिन हमारा जो मूत्र है वह उस अनुसार निकलिए नहीं रहा है, मतलब आउटपुट जो हम इंटेक ले रहे हैं पानी वह आउटपुट मूत्र के हिसाब से देना चाहिए, लेकिन उतना नहीं दे रहा है, मतलब गड़बड़ी है। तो इसी प्रकार से हमारा हार्ट भी जो है इन हमारा हार्ट भी जो क्या करता है, आउटपुट देता है, समझ गए। तो अगर ये आउटपुट कम हो जाए हार्ट का, कार्डियक आउटपुट कम हो जाए, तो रोगी को क्या करना चाहिए, सबसे पहले रोगी के पैर को ऊपर उठाना चाहिए, समझ गए। रोगी के पैर से साइड से ऊपर उठाना चाहिए ताकि जो वेनस रिटर्न है, मतलब पैर के साइड से जो नस है वह हार्ट के तरफ जो है ब्लड को धकेले और हार्ट के तरफ ब्लड सप्लाई ज़्यादा हो, समझ गए, जिससे कार्डियक आउटपुट बढ़े, समझ गए।
ये चीज़ हो गया। रोगी को पर्याप्त मात्रा में तरल लेने के लिए कहना चाहिए ताकि जो आपका तरल के कारण जो कमी से आउटपुट कम है वो बढ़ जाए, ठीक है। चौथा है रोगी को व्यथित होना। अब, अब समझिए रोगी बीमार होगा तो क्या रोगी परेशान नहीं होगा? स्वाभाविक बात है, कोई भी अगर किसी के घर में कोई बीमार पड़ जाता है तो सब परेशान हो जाता है, व्यथित हो जाता है। तो उसी प्रकार से रोगी भी खुद व्यथित हो जाता है। तो जब रोगी व्यथित हो तो उसके लिए आप क्या करेंगे, परेशान हो तो रोगी के साथ आपको एक अच्छे नर्स मरीज का संबंध बनाना पड़ेगा। रोगी के सभी चिंताओं और समस्याओं को धैर्यपूर्वक और शांति से जवाब देना होगा। रोगी में जो भी व्याप्त मृत्यु है उसके भय को दूर करना चाहिए। तो ये सब रोगी के परेशानियों को, चिंताओं को कम करने के लिए, ठीक है। आगे है यहाँ पे और भी देख लीजिए, वार्ड में रोगी से कम से कम लोग मिले इसका ध्यान रखें, समझ रहे हैं। रोगी व उसके परिजनों को बारे में इसके उपचार व स्वास्थ्य शिक्षा के बारे में पूर्ण जानकारी देना चाहिए। मतलब रोगी और उसके परिजनों को पूर्ण जानकारी देना चाहिए कि कौन सा इलाज, कितना इलाज चल रहा है, समझ गए। आगे है जटिलता की संभावना। अब आपको एक भी ध्यान रखना पड़ता है, आप नर्स हैं, देखभाल मरीज के कर रहे हैं तो आपको ये भी देखभाल करना पड़ता है कि हम heart attack के लक्षणों का तो देखभाल प्रबंध कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ और ज़्यादा समस्या ना आ जाए, यानी जटिलता ना बढ़े, इसका भी हम लोग ध्यान देते हैं, देखभाल करते हैं। तो जटिलता की संभावना होने पर क्या-क्या चीज़ करते हैं, तो रोगी के जैविक चिन्ह नियमित तौर पर जांचते रहेंगे, जैसे रक्तचाप, हृदय गति, श्वसन गति, ये सब जो है नापते रहते हैं ताकि पता चले कि जो है पेशेंट में कितना क्या है, ठीक है। कार्डियक मॉनिटर से रोगी के वाइटल साइन कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग करते रहते हैं, ओके। सभी आपातकालीन दवाइयाँ व सामान रोगी के बिस्तर के पास होनी चाहिए ताकि कोई भी जटिलता की संभावना हो तो तुरंत मरीज को दिया जा सके, ढूंढना नहीं पड़े, ठीक है। रोगी को अन्य रोगों की दवाइयाँ सही समय पर निरंतर रूप से लेने के लिए कहना चाहिए। अब रोगी को heart attack अभी आया है लेकिन पहले से भी कोई अन्य दवा चल रहा हो तो वो दवाइयाँ भी जो है हम देने का प्रयास करते हैं, ठीक है। किसी भी जटिलता की स्थिति में तुरंत डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। कोई भी जटिलता देखे तुरंत डॉक्टर को सूचित करे, ठीक है, ताकि डॉक्टर जो है उसे हैंडल कर सके। तो ये हो गया हमारा नर्सिंग प्रबंध। नर्सिंग प्रबंध समझ गए होंगे कि नर्सिंग प्रबंध कहाँ से लिया जाता है। अगर आप पॉइंट में लिखना चाहते हैं तो, तो लक्षण से, जटिलता से ही उठाते हैं पॉइंट को और उसको प्रबंध में हम क्या-क्या करेंगे वो हमारे ऊपर है, सब में दो दो चार चार पाँच पाँच लाइनें लिख देते हैं। और यही बेस्ट तरीका होता है नर्सिंग प्रबंध होने का। अगर आप डायरेक्ट एक से पंद्रह लाइन लिख देते हैं कि heart attack पेशेंट वालों के लिए क्या-क्या करेंगे नर्सिंग प्रबंध में, तो वह कोई अच्छा तरीका नहीं होता है। नंबर मिल जाएगा, अगर पाँच नंबर का होगा तो तीन नंबर मिल जाएगा, लेकिन फुल नंबर उस पर नहीं मिलेगा, लेकिन इस पर फुल नंबर मिल जाएगा इस तरह से सिस्टमेटिक लिखने से, ठीक है। आगे चलिए, यहाँ पे इंग्लिश मैंने दे दिया है ऊपर का, तो आप लोग ध्यान से देख लीजिए।
अब आता है यहाँ पे दूसरा प्रश्न है आज का, बहुत ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, एम एस एन टू का ही है। Cancer क्या है, Cancer के कारण को लिखिए। बहुत अच्छा प्रश्न है। चलिए Cancer देखते हैं क्या होता है। Cancer होता क्या है? Cancer, Cancer एक रोग है जिसमें शरीर के टिश्यू, ऊतक कहिए, कोशिका कहिए, जो भी कहिए, यह अनियंत्रित एवं तीव्र रूप से विभाजन करके नए नए कोशिकाओं का एक नियोप्लेसिया बनाता है, मतलब गुच्छा बनाता है, यूँ कहा जाए तो ट्यूमर बनाता है। वह अर्बुद या ट्यूमर का निर्माण करता है। वही चीज़ें हैं। मतलब Cancer एक रोग है जो शरीर में जिस भी जगह पर, जिस भी ऑर्गेन में होगा, वहाँ पे अनियंत्रित रूप से जो है कोशिका का क्या करता है, विभाजन करता है, वृद्धि करता है, जिससे वहाँ पे नए नए जो है कोशिका आपस में मिलकर नियोप्लेसिया यानी गुच्छा बनाता है और वही जो है गुच्छा ट्यूमर के रूप में निर्माण करता है। समझ गए? और यही कोशिका हो जाता है, यही जो है आपका Cancer हो जाता है। समझ गए चीज़ों को? क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हमारे बॉडी में जो भी टूट फूट होता है कोशिका का, तो वह कोशिका न्यू कोशिका का विभाजन करता है और नया कोशिका आकर वहाँ पे मरम्मत कर देता है। समझ गए? तो इसी प्रकार से कोशिका विभाजन करके Cancer जो है बढ़ता है। समझ गए? तो ये चीज़ समझ गए। अथवा दूसरे भाषा में देखिए, Cancer एक रोग है जिसमें शरीर में किसी अंग की कोशिकाओं में अनियंत्रित एवं तीव्र विभाजन होते हैं। इस अंग के कार्य अनियंत्रित हो जाते हैं। यह अनियंत्रित वृद्धि अन्य रोगों तक प्रसारित हो जाती है, जिससे मृत्यु हो जाती है। देखिए Cancer क्या है? Cancer एक रोग है जो शरीर के किसी भी अंग में जो है आपका हो सकता है। अब जिस भी ऑर्गेन में होगा वहाँ पे क्या होंगे, तो वहाँ पे आपके नए नए कोशिका जो है जन्म लेगा, नए नए कोशिका जन्म लेगा, फिर वह कोशिका अपने जैसे अनेक कोशिकाओं का निर्माण करेगा विभाजन करके, और वह सब कोशिका आपस में मिलकर एक गुच्छा बना देगा उस जगह पर, और वह गुच्छा एक ट्यूमर का रूप ले लेता है। अब जिस भी ऑर्गेन में यह ट्यूमर हो जाता है, वह अंग और वह जो है ऑर्गेन आपके बॉडी के, वो काम करना धीरे धीरे अनियंत्रित तौर पर जो है फेल होने लगता है या अनियंत्रित हो जाता है काम करने में, और वह जो है व्यक्ति का मृत्यु का कारण बन जाता है। और जब यह ज़्यादा हो जाता है तो अगर यह किसी एक अंग में है तो धीरे-धीरे यह अन्य अंगों में भी यह कोशिका विभाजन होने लगता है, फैलने लगता है Cancer. समझ गए? आगे चलिए, अब आता है कि Cancer के क्या कारण होते हैं। Cancer के कुछ प्रमुख कारण हैं। Cancer के क्या कारण हैं? कुछ प्रमुख कारण हैं। कौन-कौन कारण है देख लीजिए। सबसे पहला कारण होता है धूम्रपान। आप लोग देखते होइएगा कि डब्बा रहता है सिगरेट का, उस पर लिखा रहता है C A U T I O N, caution, मतलब सावधान, मतलब धूम्रपान से फैलता है। शराब का सेवन अधिक करने से भी ये चीज़ें होता है। विशेष दवाओं का सेवन, सर्टेन ड्रग, कुछ ऐसे विशेष दवा है जिसका साइड इफेक्ट है, जिसको लेने से भी जो है Cancer हो सकते हैं। पराबैंगनी किरणों से संपर्क, अगर बहुत देर आप किसी अल्ट्रावायलेट रे के संपर्क में रहते हैं तो इससे भी हो सकता है।
खाद्यान्न उत्पादन में कीटनाशक और रसायनों का अधिक उपयोग जैसे डीडीटी। मान गए आजकल देखते होइएगा बीमारी क्यों फैलता है, आजकल कैंसर होने का ज़्यादा संभावना क्यों होता है, क्योंकि हर व्यक्ति खाद पानी से ही जो है अब अपने फसल को निकाल रहा है, खेत से खूब देता है खाद में, खाद जो है खेत में खूब देता है और बड़े बड़े जो है गोभी, बड़े बड़े आलू, ये सब जो है कैसे होता है, ये सब खाद से ही निकला हुआ, फर्टिलाइज से ही निकला हुआ होता है, समझ गए। विकिरणों से संपर्क, अगर मान गए एक्सरे रूम है, परमाणु बिजली घर है, इन सब में एक्सरे रेडिएशन एक्सपोज होता है। अब इसमें अगर कोई व्यक्ति काम कर रहा है, लंबे समय से ठहर रहा है हमेशा, तो उसको जो है हो सकता है कैंसर, ठीक है। जैव हथियारों का इस्तेमाल जैसे मस्टर्ड गैस, एंथ्रेक्स गैस, ये सब कुछ जैव बायो वेपन्स होते हैं जो क्या करते हैं कि व्यक्ति में क्या होगा, कैंसर उत्पन्न कर, करता है, समझ गए। अत्यधिक वायु प्रदूषण, अब मान गए कोई ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा वायु प्रदूषण है, जहाँ के वायु में बहुत ज़्यादा एरोसोल की मात्रा है, बहुत ज़्यादा पार्टिकुलेट मैटर है, बहुत ज़्यादा एसो सल्फर डाइऑक्साइड है, सी एफ सी है, ठीक है, यानी क्लोरो फ्लूरोकार्बन है बहुत ज़्यादा, तो इन सब कंडीशन में अधिक वायु प्रदूषण भी कारण बनता है, ठीक है। आगे है जल प्रदूषण, वाटर पॉपुलेशन। वाटर पॉपुलेशन कहने का मतलब है कि जल प्रदूषण भी जो है आपके खतरा रहता है, समझ गए। जल प्रदूषण भी जो है बहुत ज़्यादा खतरा रहता है क्योंकि यह बॉडी में डायरेक्टली ऑब्जर्व होता है, समझ गए। कोई वायरस संक्रमण जैसे C M V, H P V, ये संक्रमण भी जो है कैंसर पैदा कर सकता है, तो ये मत समझिए कि संक्रमण से नहीं होता है, समझ रहे हैं ना। पारिवारिक इतिहास, आपके फैमिली हिस्ट्री भी जो है आपका कारण बन सकता है। कोई ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, समझ गए, मतलब आपको कोई स्वप्रतिरक्षी विकार है, यह भी कारण बन सकता है। अत्यधिक तैलीय भोजन का सेवन करना, मतलब ज़्यादा ऑयली फूड का सेवन करना, समझ गए। गुटखा तंबाकू का सेवन करना, तंबाकू चिबिंग, मोटापा होना, यह सब जो है आपके क्या होते हैं, कारण बनते हैं कैंसर का। तो इनमें से जो भी चीज़ें का अगर अत्यधिक आप सेवन कर रहे हैं तो गलत है, नहीं कीजिए ज़्यादा, समझ गए, क्योंकि कब किसको क्या हो ये किसी को कुछ पता नहीं है। आगे है, कहता है कैंसर के चेतावनी देने वाले चिन्ह व लक्षण लिखे, cause and warning sign of cancer. Cancer का सावधानी चेतावनी जो होता है, चिन्ह व लक्षण बताना है। कैंसर के कोशिकाओं के नैदानिक चिन्ह व लक्षण, clinical feature and cancer cell, इन्हें सावधानी अर्थात कौशन द्वारा दर्शाया जाता है। जिस भी आप लोग देखते हो ये हानिकारक पदार्थ होता है उस पर C A U T I O N लिखा होता है। एक कौशन जो है बेसिकली बताता क्या है, यह इसके सावधानी लक्षण को बताता है। इसमें फुल फॉर्म है और इसी कौशन के फुल फॉर्म में सारा जो है कैंसर का लक्षण छुपा हुआ है। जैसे चलिए दिखाते हैं।
पहला है सी। सी का मतलब क्या होता है, आपके सामने में है। तो सी का मतलब है आपके सामने में है कि चेंजेज इन बाउल और ब्लेडर, समझ रहे हैं, changes in bowel and bladder. Changes in bowel and bladder का मतलब क्या है, तो आपके सामने में है, देख सकते हैं कि मल मूत्र उत्सर्जन में परिवर्तन। मतलब इसका मतलब है कि जो व्यक्ति को अगर कैंसर होगा, कैंसर के लक्षण आएगा, उसमें उसके मल मूत्र के उत्सर्जन में परिवर्तन आ जाएगा, समझ गए, चेंज इन बाउल और ब्लेडर हैबिट, समझ गए। आगे चलिए, आगे है, आगे आप लोग यहाँ पे देखिए, ए अल्सर और sore that does not heal, शरीर पर कभी ना भरने वाला घाव। ऐसा घाव निकलेगा जो आपके कभी नहीं भरेगा, बहुत टाइम लगेगा भरने में। तो ए अल्सर या sore that does not heal, समझ गए। सी ए, सी मतलब चेंज इन बाउल और bladder, change in bladder and bowel habit, ठीक है। उसके बाद है A, A for a ulcer और sore that does not heal, मतलब एक ऐसा घाव जो शरीर पर कभी न भरने वाला हो, समझ रहे हैं चीज़ों को। आगे देखिए यू है, यू फॉर अनयूजुअल ब्लीडिंग और डिस्चार्ज, असमान स्राव या रक्त स्राव, समझ गए। आपके बॉडी से कहीं से भी जो है अनयूजुअल असमान ब्लीडिंग, रक्त स्राव और डिस्चार्ज, यानी असमान स्राव या रक्त स्राव होगा। ओके, आगे चलिए। टी है थिकनिंग और लंप इन ब्रेस्ट और एल्सवेयर, मतलब आपके बॉडी में कहीं भी या ब्रेस्ट में थिकनिंग होगा, लंप होगा, मतलब गांठ होगा ब्रेस्ट में, ठीक है, या बॉडी में कहीं भी जहाँ पे कैंसर होगा, तो थिकनिंग और लंप इन ब्रेस्ट और एल्सवेयर। तो टी का मतलब थिकनिंग और लंप इन ब्रेस्ट और एल्सवेयर। ओके, आई है इनडाइजेशन और डिफिकल्ट इन स्वालोइंग, अपच या निगलने में दर्द होना। जिसको कैंसर का लक्षण दिखता है उसको अपच रहता है, या फिर डिफिकल्ट इन स्वालोइंग यानी जो है निगलने में भी दर्द होता है, समझ गए। आगे देखिए ओ है, ओ फोर होता है ऑब्वियस चेंज इन वार्ट और मोल, तिल एवं मस्से की संख्या एवं स्थान में तीव्र परिवर्तन होना, मतलब बहुत ज़्यादा जो है बॉडी में तिल और मांसे जो है निकलने लगते हैं, समझ गए। तो ऑब्वियस चेंज इन वार्ट और मोल। एन है, एन का मतलब नेक्रोसिस, कफ और हॉर्सनेस, मतलब लंबे समय तक खांसी होना व आवाज़ में भारीपन होना। तो ये जो है आपके नेक्रोसिस, कफ और हॉर्सनेस जो है राइट आंसर है, आप इसको जो है देख लीजिए, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन में याद रखना पड़ेगा, एक बार मैं फिर से बताता हूँ आपको। सी फोर है चेंजेज इन बावेल और ब्लडर हैबिट, ए फोर है ए अल्सर और sore that does not heal, ठीक है। You four है अनयूजुअल ब्लीडिंग और डिस्चार्ज, टी फोर है थिकनिंग और लैम्प इन ब्रेस्ट और एल्सवेयर यानी कहीं भी, आई फोर है इनडाइजेशन और difficult in swallowing, O four है ऑब्वियस चेंज इन वार्ट और मोल, एन फोर है नेक्रोसिस, कफ और हॉर्सनेस, ठीक है। ये चीज़ समझ गए। आगे चलिए, इसी में एक और क्वेश्चन पूछता है कि बेनाइन और मेलिग्नेंट सेल क्या होता है। ये कैंसर का सेल है, ठीक है, जिस प्रकार से कैंसर विभाजन करता है ना, तो उसी प्रकार से यह कैंसर का सेल है, समझ रहे हैं, जो दो प्रकार के हैं, एक बेनाइन सेल होता है और एक मेलिग्नेंट सेल होता है। बेनाइन सेल जो होता है यह कम गंभीर होता है, समझ गए। यह शुरुआती अवस्था में जब कैंसर होता है व्यक्ति में तो यह जो है विभाजन वाला जो कैंसर होता है वह बेनाइन प्रकार के होता है, मतलब जो सेल विभाजन होता है वो बेनाइन होता है, मतलब धीरे धीरे जो है सेल डिवीजन होता है, ज़्यादा तेज गति से नहीं होता है, और इसमें जो विभाजन के कोशिका के दर होते हैं वो धीमे होते हैं। यही कारण है कि स्टार्टिंग में कैंसर का अगर ट्रीटमेंट हो जाए तो व्यक्ति जो है ठीक हो जाता है। लेकिन अगर वही अगर मेलिग्नेंट सेल में परिवर्तन हो जाए तो वहाँ पे मेलिग्नेंट सेल जो होता है मतलब वह गंभीर रूप से हो जाता है, और वहाँ पे जो सेल है काफ़ी तीव्र गति से, काफ़ी तेज़ी से जो है विभाजन करने लगता है, और वहाँ पे वह अन्य अंगों तक भी फैलाने लगता है, समझ गए, क्योंकि उसमें मेटास्टेटिस उपस्थित हो जाता है मेलिग्नेंट वाला में, समझ रहे हैं। तो ये बेनाइन वाला जो है, कम गंभीर वाला जो है, इसमें अनुपस्थित होता है क्या चीज़, मेटास्टेटिस अनुपस्थित होता है, यह कम गंभीर और विभाजन दर जो है इसका धीमा होता है, समझ गए। यह जो है बेनाइन ट्यूमर कहलाता है क्योंकि ये इसमें मेटास्टेटिस अनुपस्थित होता है, एक कैप्सुलेटेड होते हैं, समझ गए, वह नियमित एवं कम गंभीर होते हैं जिनका उपचार प्रायः सफल होता है। अगर इस स्थिति में इलाज चले तो पेशेंट ठीक हो जाता है। लेकिन यहाँ पे अगर मेलिग्नेंट या घातक ट्यूमर अगर किसी को हो रखा है तो ऐसे ट्यूमर जिनमें कोशिका विभाजन की वृद्धि दर अधिक व तीव्र रहती है एवं मेटास्टेटिस भी उपस्थित होता है तो इसे हम लोग मेलिग्नेंट ट्यूमर कहते हैं। ऐसे ट्यूमर जिनमें कोशिका विभाजन की वृद्धि दर अधिक होती है, समझ रहे हैं, मेलिग्नेंट या घातक ट्यूमर में विभाजन जो है आपके तीव्र होता है, दर अधिक होता है, समझ गए, और मेटास्टेटिस भी उपस्थित होता है जो काफ़ी तेज़ी से फैलता है और मेलिग्नेंट ट्यूमर कहलाता है। यह ऊपर कैप्सुलेटेड था लेकिन यह नॉन कैप्सुलेटेड है, वह अनियमित होता है एवं अधिक गंभीर होता है, जिसके उपचार की सफलता दर काफ़ी कम होते हैं, मतलब यह काफ़ी खतरनाक सेल हो जाता है, समझ गए। तो यही दो प्रकार के सेल है, दोनों प्रकार के सेलों के बारे में पूछेगा, आपको बता देना है। यहाँ पे कैंसर का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, आप अपना ख्याल रखिएगा। आपका आज के इस वीडियो में दो अच्छे प्रश्न कर दिए, आप इसको बढ़िया से पढ़ लीजिए।